एक टाइम था जब हम लोगों के लिए south movies comedy time pass का सबसे बड़ा हथियार हुआ करती थी। एक्शन सीन और डबिंग तो दिमाग की वाट लगाकर रख देते थे और हम लोग हँसते हँसते पागल हो जाया करते थे। फिर उसके बाद आया 2015 और इंडियन सिनेमा हमेशा हमेशा के लिए बदल गया। बाहुबली रिलीज़ होती है और सिर्फ़ साउथ में नहीं बल्कि ऑल ओवर इंडिया में अपनी छाप छोड़ देती है और पूरे इंडिया को अपना दीवाना बना देती है। पहली बार नॉर्थ वाई में लोगों ने साउथ सिनेमा का पावर देखा। 99% लोगों ने इसका पूरा क्रेडिट फ़िल्म की कास्ट को दे दिया। प्रभास को तो इतनी सारी तालियाँ मिली और वो रातों रात इंडिया के सबसे बड़े एक्टर बन गए। उनके ऊपर प्रोड्यूसर्स ने बहुत सारा पैसा लगा दिया आँख बंद करके। बाहुबली का असली क्रेडिट जिसको मिलना चाहिए था, नाम का शोर थोड़े टाइम बाद सुनाई देना शुरू हुआ। एस एस राजामौली जितने बढ़िया फ़िल्म मेकर हैं, उससे दस गुना ज़्यादा ये स्मार्ट बिजनेसमैन है, इनको अपनी फ़िल्म बनाकर बेचना आता है। तभी तो नॉर्थ बेल्ट में दो unknown not so popular actors को लेकर के, साउथ एक्टर्स को लेकर के एक 500 करोड़ के बजट की फ़िल्म बनाने की हिम्मत दिखाई। बहुत बड़ा रिस्क था, हर फ़िल्म बाहुबली नहीं बन सकती साफ़ साफ़ बोल दिया था फ़िल्म इंडस्ट्री वालों ने। राजामौली की फेलियर पर हंसने की तैयारी चल रही थी सब। और यहाँ पे शुरू होती है RRR की इंडियन सिनेमा में जब ये फेस्टिवल शुरू हुआ तो किसी ने भी नहीं सोचा था कि इसका लास्ट चैप्टर ऑस्कर की स्टेज पे लिखा जाएगा। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पे तो पहले ही धूम मचा दी थी, जब दुनिया भर में इसका कलेक्शन 1000 करोड़ को क्रॉस करके टोटल 1200 से भी आगे निकल गया। लेकिन दिक्कत का क्या हुई जानते हो, जब पूरी दुनिया में ट्रिपल आर के लिए तालियाँ बज रही थी तब अपने ही देश में लोग गालियाँ दे रहे थे, टांग खींच रहे थे। अरे लॉजिक कहाँ है, फिजिक्स का तो मर्डर ही कर दिया है। ग्रेविटी नाम की कोई चीज़ होती है क्या? ऐसे कोई बाइक उछालता है क्या हवा में? बहुत सारे इस टाइप के जोक्स बनाए गए। सबसे बड़ा झटका तब लगा जब इंडिया में RRR को ऑफिशियली सिलेक्ट नहीं किया गया किसी भी और कैटेगरी में ऑस्कर तक भेजने के लिए। सबका दिल टूट गया था, लेकिन राजामौली हार मानने के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने खुद से फ़िल्म को ऑस्कर की रेस में पहुँचा दिया और लिटरली अंग्रेज़ पागल हो गए। पता तो चल ही गया होगा आपको कि नाटू नाटू पहला इंडियन ओरिजिनल सॉन्ग बन चुका है, इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड जीतने वाला। लिटरली फॉरेन से जब छोटे छोटे क्लिप्स आना शुरू हुए जिसमें लोग पागल होकर नाच रहे थे थिएटर के अंदर इस गाने को, म्यूज़िक हो या कोरियोग्राफी, नाटू नाटू का एकदम अलग एक्सपीरियंस है। तो सोचो वो गाना कितना स्पेशल होगा जिसने लैंग्वेज के सारे बैरियर्स को तोड़ डाला। नॉर्थ हो या साउथ, लिरिक्स समझ में आए या ना आए, हर कोई फील कर सकता है इस गाने को। इसको बोलते हैं इंडियन म्यूज़िक का असली पावर। इवन आज जब ऑस्कर में नाटू नाटू का लाइव परफॉर्मेंस खत्म हुआ तो बस हर कोई खड़ा होकर तालियाँ बजा रहा था, स्टैंडिंग ओवेशन मिल रही थी हर किसी से। ये प्राउड मोमेंट है इंडियन सिनेमा के लिए जब दीपिका पादुकोण जैसी एक्ट्रेस हॉलीवुड के सबसे बड़ी स्टेज पर खड़े होकर के अपने इंडियन म्यूज़िक को इंट्रोड्यूस कर रही थी। यहाँ सबसे बड़ा सबक जो इंडियन सिनेमा इंडस्ट्री में बैठे ऊपर बैठे हुए लोगों को लेना चाहिए वो ये है कि ऑस्कर जैसे अवार्ड में कौन सी फ़िल्म भेजनी है इसका फैसला सिर्फ़ चार पाँच लोग नहीं करेंगे। इस डिसीज़न में पब्लिक का रोल होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऑडियंस किसी फ़िल्म को जेन्युइनली सपोर्ट करती है और उस फ़िल्म को चांस ज़रूर मिलना चाहिए बड़े बड़े अवार्ड्स में। और दूसरा सबक हम लोगों को भी लेना चाहिए, ये नॉर्थ साउथ का चक्कर में अपने इंडियन सिनेमा को क्रिटिसाइज करना बंद कर दीजिए। एक देश एक सिनेमा एक इंडस्ट्री। अब हर फ़िल्म को इंडियन फ़िल्म मानिए और लग जाइए फ़िल्म को सपोर्ट करने में दिल से। बाद में आर आर वादा है आर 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 तो सिर्फ़ एक शुरुआत है, आगे चलकर ऑस्कर्स की लाइन लगा देंगे हम लोग। हम लोगों को एम एम कीरावानी को भी सल्यूट करना चाहिए और राजा मौली के दिमाग को क्रेडिट देना मत भूलिएगा इस बार। ये इंसान अकेले पूरे इंडियन सिनेमा बदल सकता है तो आपको क्या लगता है? अब कौन सी फ़िल्म है जो ऑस्कर जीत सकती है? फटाफट से अपने जवाब कमेंट बॉक्स में डाल दो और बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।